डियर स्टूडेंट्स, आज की क्लास में हम जैन धर्म की स्थापना, उसके संस्थापकों के बारे में और उनके सबसे महत्वपूर्ण तीर्थंकर महावीर स्वामी के जीवन के बारे में विस्तार से जानेंगे। जैन जो शब्द है वो जिन नामक धातु से निकला है, जिसका संस्कृत की ये धातु है, जिसका मूल अर्थ है विजेता, यानी जिस व्यक्ति ने अपनी इंद्रियों पर, पांचों इंद्रियों पर विजय पाली हो, वही ही जिन कहलाता है। इस जैन धर्म के जो मुनि है या प्रमुख व्यक्ति होते हैं, गुरु, उनको तीर्थंकर कहा जाता है। और इसमें कुल 24 तीर्थंकर हुए, जिनमें पहले थे ऋषभदेव और आखिरी थे महावीर स्वामी। ऋषभदेव का उल्लेख हमें यजुर्वेद और ऋग्वेद में भी मिलता है, तो एक तरह से उनकी ऐतिहासिकता भी प्रमाणित हो जाती है, यानी वो कोई किसी कल्पना की उपज नहीं थे, बल्कि उनके बारे में ऐतिहासिक रूप से साक्ष्य मिलते हैं। और जैन साहित्य के अनुसार उनका तो ये मानना है कि जो जैन धर्म है वो आर्यों के वैदिक धर्म से भी ज़्यादा पुराना है। फिर आते हैं इनके तेईसवें तीर्थंकर पार्श्वनाथ। इनकी ऐतिहासिकता भी प्रमाणित है और कहा जाता है कि आठवीं शताब्दी ईसा पूर्व, यानी महावीर स्वामी के जन्म से 250 साल पहले इनका जन्म हुआ था। इनका उल्लेख ब्राह्मण साहित्य में भी मिलता है। और ये जो पार्श्वनाथ थे वो काशी के राजा अश्वसेन के पुत्र थे। इनकी माता का नाम वामा था और इनका विवाह प्रभावती नाम की कन्या के साथ हुआ। तीस वर्ष की अवस्था तक ये गृहस्थ जीवन में रहे और बाद में उसको छोड़ के ये सत्य की तलाश में निकल पड़े। चौरासी दिनों तक इन्होंने तपस्या की और उसके बाद सम्मेद पर्वत पर इन्हें ज्ञान प्राप्त हुआ। ज्ञान प्राप्ति के बाद अगले सत्तर वर्षों तक ये घूम घूम कर अपने धर्म का, अपनी शिक्षाओं का प्रचार करते रहे और कहा जाता है कि सौ वर्ष की आयु में इनकी मृत्यु हुई।
पार्श्वनाथ द्वारा जो शिक्षाएँ बताई गई थी, जो मार्ग बताया गया था, उसका अनुसरण करने वाले निर्ग्रंथ कहलाए, क्योंकि निर्ग्रंथ का मतलब है सभी प्रकार की ग्रंथियों से मुक्त हो जाना, यानी सांसारिक बंधनों से मुक्त हो जाना। उनके अनुयायियों की संख्या काफ़ी ज़्यादा थी और महावीर स्वामी के जो माता पिता थे वो भी पार्श्वनाथ के अनुयायी थे। और यह भी माना जाता है कि महावीर स्वामी नहीं बल्कि पार्श्वनाथ पहले तीर्थंकर थे जिन्होंने स्त्रियों को भी अपने धर्म में दीक्षा दी थी। इन्होंने अपने अनुयायियों के लिए चार व्रत बताए: अहिंसा, सत्य, अस्तेय और अपरिग्रह। अस्तेय का अर्थ है चोरी न करना और अपरिग्रह का अर्थ है वस्तुओं का संग्रह न करना। पार्श्वनाथ ने ब्राह्मणवादी व्यवस्था के में जो मान्यता थी बहुदेववाद, यानी बहुत सारे देवी देवताओं की कल्पना और यज्ञवाद, उसका विरोध किया। साथ ही साथ उन्होंने बलि प्रथा का भी विरोध किया। ये वेदों की प्रामाणिकता में भी विश्वास नहीं करते थे और जन्म आधारित वर्ण व्यवस्था के भी वे घोर विरोधी थे। और उनके अनुसार प्रत्येक मनुष्य, चाहे वो किसी भी वर्ण में, किसी भी जाति में उत्पन्न हुआ हो, वह मोक्ष का अधिकारी है। तो इस प्रकार हम ये स्पष्ट हो जाता है कि महावीर स्वामी जैन धर्म के संस्थापक नहीं थे। उनके जन्म से सैकड़ों वर्ष पहले ही जैन धर्म का न सिर्फ स्थापना हो चुकी थी, बल्कि वह अच्छे तौर पर संगठित भी हो चुका था। उसके अपने विधि विधान थे, नियम थे, शिक्षाएँ थी और जीवन यापन की विशेष व्यवस्था थी। और पार्श्वनाथ ने अपने अनुयायियों के लिए चार संघों की भी व्यवस्था की थी और प्रत्येक संघ एक एक गणधर की देखरेख में काम करता था। महावीर स्वामी का योगदान यह था कि उन्होंने मौजूदा व्यवस्था में सुधार करके उसे लोकप्रिय बनाया गया। इसलिए कुछ विद्वान उन्हें जैन धर्म का संस्थापक न मानकर सुधारक मानते हैं। तो अब हम बात करते हैं चौबीसवें और सबसे अधिक विख्यात तीर्थंकर महावीर स्वामी की। इनका मूल नाम वर्धमान था और जो उस समय का एक गणराज्य था, राज्य भी थे और गणराज्य भी थे। गणराज्य हम उन्हें कहते हैं जिनमें कोई राज्य अपने जनता में से ही कुछ बीस या पचास लोगों को उनको चुन लेता था, उन्हें गण कहा जाता था, गण प्रमुख। और वही जो ये समिति होती थी बीस या पचास गणमान्य व्यक्तियों की, वही समिति उस राज्य का सारा राजकार्य संभालती थी। यानी एक प्रकार से ये जो आज की लोकतांत्रिक व्यवस्था है जिसमें हम अपने प्रतिनिधि चुनते हैं, उसका एक पुराना स्वरूप कहा जा सकता है इसे। इसमें कोई राजा या राजधर्म या राजा का अपना पुत्र ही उसका राज्य का उत्तराधिकारी बनेगा, तो इस प्रकार की कोई व्यवस्था नहीं होती थी। हर बार उन अपने गणपतियों की का जो चुनाव था वो जनता ही मिलकर करती थी आपसी सहमति से वोट डाल के। तो इस प्रकार का जो एक गणराज्य था लिच्छवी, उसकी राजधानी कुंडग्राम में उसके प्रमुख गणपति सिद्धार्थ के घर में इनका महावीर स्वामी का 540 ईसा पूर्व जन्म हुआ था। ये क्षत्रिय वर्ग के थे, वर्ण के थे और इनके जो कुल था वो था ज्ञात्रज्ञ कुल। इनकी माता का नाम त्रिशला था और यह लिच लिच्छवी गणराज्य के गण प्रमुख चेटक की बहन थे। 20 वर्ष की आयु में महावीर स्वामी का विवाह था, यशोदा नाम की कन्या से हुआ। ऐसे कहा जाता है कि जब इनका जन्म हुआ था महावीर स्वामी का, उसी समय ही ज्योतिषियों ने भविष्यवाणी की थी कि बड़ा होने पर या तो यह चक्रवर्ती राजा बनेगा या परम ज्ञान प्राप्त करने वाला कोई साधु बनेगा। तो 20 वर्ष की आयु में जब इनका विवाह हुआ तो इनकी एक पुत्री भी हुई जिसका नाम था सुशीला। 30 वर्ष की आयु तक तो इन्होंने गृहस्थ धर्म का पालन किया, गृहस्थ आश्रम में बने रहे और तीस वर्ष के जब महावीर स्वामी हुए तब उस समय इनके पिता की मृत्यु हो गई। उसके बाद इनका बड़ा भाई नंदीवर्धन वो गण प्रमुख बना और उसी से आज्ञा लेकर इन्होंने गृह त्याग किया। देखिए यह भी कितनी सुंदर बात है कि ये अपने जीवन का यदि इतना बड़ा निर्णय भी आप कर रहे हैं तो उसके लिए भी आज्ञा यदि पिता होते तो पिता से या माता से और अथवा बड़े भाई से आज्ञा लेकर ही आप अपने जीवन का इतना बड़ा निर्णय करते हैं। तो ये इन्होंने गृह त्याग किया महावीर स्वामी ने। बारह वर्षों तक खूब तपस्या की और अंत में कहा जाता है कि ऋजुपालिक नदी वो उस नदी के तट पर इनको कैवल्य ज्ञान की प्राप्ति हुई। कैवल्य का अर्थ है निर्मल ज्ञान, यानी जो आपके मन को पूरी तरह से शांत, शुद्ध और निर्मल कर दे, कोमल कर दे, इस प्रकार के ज्ञान को ही कैवल्य ज्ञान कहा गया है। ऐसे ज्ञान की इन्हें प्राप्ति हुई और इसी आधार पर उन्हें केवलिन भी कहा जाता है। अन्य नाम इनके कहे जाते हैं जिन, यानी अपनी इंद्रियों को जीत लेने के कारण वो जिन कहलाए। और बारह वर्षों की घोर तपस्या करने का जो इनमें आत्मिक बल था, नैतिक और शारीरिक जो बल था, उस बल के होने के कारण ही इन्हें महावीर कहा गया। और उन्होंने समस्त सांसारिक बंधनों को तोड़ दिया था। किसी के प्रति भी वे आसक्त नहीं थे, ना किसी पर क्रोध था, ना किसी से मोह था। इसलिए इन बंधनों को तोड़ देने के कारण ही वे निर्ग्रंथ कहलाए, सभी प्रकार के बंधन या ग्रंथियों से मुक्त होने वाले कहलाए। और इस सत्य का ज्ञान हो जाने के बाद में महावीर ने जनता को जीवन यापन का सही मार्ग दिखाने का कार्य आरंभ किया। वे स्थान स्थान पर घूमने लगे। मगध, काशी, कौशल, इन क्षेत्रों में उन्होंने विशेष रूप से प्रचार किया। कई राजवंशों से भी उनका निकट संबंध था, इसलिए कई राज्यों में उन्हें धर्म प्रसार में काफ़ी सहायता मिली। और महावीर स्वामी का जो व्यक्तित्व था, इतना विलक्षण था और प्रभावशाली था और सत्य की मात्रा उनके व्यक्तित्व में अधिक थी, उनकी वाणी में अधिक थी और सरलता थी। इनसे प्रभावित होकर सैकड़ों लोग उनके अनुयायी बनने लगे। राजा, महाराजा, वैश्य व्यापारी, सामान्य लोग भी उनकी बातों का अनुसरण करने लगे और उनके मानने वालों की संख्या बहुत अधिक बढ़ गई। जैन साहित्य से हमें पता चलता है कि लिच्छवी राज्य का चेटक, अवंती राज्य के राजा प्रद्योत, मगध के राजा बिंबिसार और अजातशत्रु, चंपा के राजा दधिवाहिन, ये महावीर स्वामी के प्रति अत्यंत भक्त थे उनके, उनसे प्रभावित थे और उनके अनुयायी बन गए। और बौद्ध ग्रंथों के अनुसार बिंबिसार और प्रद्योत जो थे वो महात्मा बुद्ध के अनुयायी थे। तो इस समय हम समझ सकते हैं कि उस समय के जो हिंदू शासक थे वो धार्मिक दृष्टि से उदार और सहिष्णु थे, ज्ञानी पुरुषों का समान रूप से आदर करते थे। इसीलिए जैन और बौद्ध धर्म दोनों धर्मों ने में से उन अधिकांश ने उनको अपना गुरु बना लिया, उसमें उनके कई व्यक्ति उनके अनुयायी बन गए। और कहा जाता है कि बहत्तर वर्ष की आयु में, यानी चार सौ अड़सठ ईसा पूर्व में, यूपी के पावापुरी में उनकी मृत्यु हुई और उनको मोक्ष प्राप्त हुआ। उनकी मृत्यु के बाद भी उनका जो धर्म था, महावीर स्वामी का जैन धर्म और उनकी शिक्षाएँ, वो फलती फूलती रही और जैन धर्म आज भी भारत में प्रमुख रूप से विद्यमान है। यदि हम सिद्धांतों की बात करें तो महावीर स्वामी और पार्श्वनाथ के सिद्धांतों में बहुत अधिक मतभेद नहीं था, लेकिन फिर भी महावीर स्वामी द्वारा जो शिक्षाएँ दी गई या जिन नियमों का उनका प्रचार किया गया, तो पार्श्वनाथ के जो चार मूल नियम थे, सत्य, अहिंसा, अस्तेय और अपरिग्रह, उनके साथ महावीर स्वामी ने अपना एक पांचवा व्रत भी जोड़ दिया, वो था ब्रह्मचर्य व्रत। तो इनके जैन धर्म की प्रमुख शिक्षाओं के बारे में हम अगले लेक्चर में जानेंगे। धन्यवाद।